The Sri Lankan Prime Minister Mahinda Rajapaksa has raised strong criticism about the handover of the Hambantota port to China.
Islamabad is now seeking $2.7 billion loan from Beijing.
Debt trap diplomacy क्या है, हम एक स्टोरी की सहायता से समझेंगे। मान लीजिए एक कॉलोनी में आपके पास छोटा सा प्लॉट है, मतलब <laughs> इतना छोटा भी नहीं, 200 गज का। एक दिन देखो महेश नाम का पर्सन आपके पास आता है और बोलता है आपका जो ये प्लॉट है ना उसकी लोकेशन फार जबरदस्त है, यहां पर अगर कपड़े की दुकान ओपन की जाए बहुत चलेगी, बहुत इनकम जनरेट होगी। आप भी महेश की बातों में आ जाते हो, बड़े-बड़े ख्वाब आपको दिखाए जाते हैं। आप महेश को बोलते हो कि भैया यहाँ पे बिल्डिंग तो हम बनवा लें, लेकिन मेरे पास पैसा नहीं है इतना बिल्डिंग बनवाने के लिए, थोड़ा बहुत पैसा है लेकिन उससे बिल्डिंग एक चौथाई भी नहीं बनेगी। महेश आपको बोलता है अरे भाई ये क्या बात कर दी, मैं आपको लोन देता हूं बिल्डिंग बनवाने के लिए उचित इंटरेस्ट रेट पर। मतलब आपने महेश से लोन ले लिया बिल्डिंग बनवाने के लिए ताकि वहां पे गारमेंट स्टोर ओपन किया जा सके। लेकिन देखो आपने, आपके पास जितना पैसा था सब खत्म, महेश से आपने जो लोन लिया वो भी खत्म, लेकिन बिल्डिंग कंप्लीट नहीं हुई, बिल्डिंग अभी आधी ही कंप्लीट हुई है। महेश आपको फिर से बोलता है कि भैया थोड़ा सा लोन और ले लो, क्योंकि एक बार अगर बिल्डिंग बन गई तो तो गारमेंट स्टोर ओपन हो जाएगा और पैसा ही पैसा आपके पास आएगा, आप मेरा सारा लोन चुका सकते हो। अभी बेशक आपके पास इंटरेस्ट चुकाने के लिए पैसे नहीं हैं, लेकिन जब गारमेंट स्टोर ओपन होगा तब आप आसानी से इंटरेस्ट रेट चुका सकोगे। आपको महेश की बात ठीक लगती है, आप दूसरी बार लोन ले लेते हो। जैसे तैसे करके आपने बिल्डिंग बनवा ली, लेकिन देखो अब बिल्डिंग बिल्डिंग बनी है, गारमेंट स्टोर ओपन करना है तो प्रोडक्ट लाना पड़ेगा, जो बेचोगे वो तो खरीदना पड़ेगा ना एक बार। गारमेंट स्टोर ओपन करने के लिए आपको फिर से पैसा चाहिए, फिर से महेश आपको लालच देता है और आप तीसरी बार महेश से लोन ले लेते हो। सिचुएशन आपके सामने डिफिकल्ट है, तीन बार आप महेश से लोन ले चुके हो, इंटरेस्ट नहीं चुका पा रहे हो, लेकिन गारमेंट स्टोर आपका ओपन हो गया है, ये अच्छी बात है। <laughs> लेकिन देखो तीन महीने हो गए, गारमेंट स्टोर नहीं चला, चलना भी नहीं था, रेलवे लाइन के पास आपका प्लॉट था, वो तो महेश ने आपको बड़े-बड़े ख्वाब दिखाए। अब तीन महीने बाद सिचुएशन तो आपके लिए बहुत ज्यादा डिफिकल्ट, नहीं चुका पा रहे हो आप महेश का लोन, मतलब इंटरेस्ट चुकाने के लिए भी पैसे नहीं है, प्रिंसिपल तो आप छोड़ ही दीजिए। फिर से आप महेश के पास जाते हो, इस बार महेश आपको बोलता है नहीं अब मैं आपको लोन नहीं दूंगा, मेरा जो लोन है अब आप जल्द से जल्द चुकाइए, मैं आपको और वक्त नहीं दे सकता।
आप हाथ खड़े कर देते हो, भाई मेरे पास पैसा है ही नहीं, तुम बताओ क्या सॉल्यूशन है। महेश आपको बोलता है मैं देता हूं एक सॉल्यूशन, ये पूरी जो बिल्डिंग है इंक्लूडिंग प्लॉट, ये आप मेरे नाम कर दीजिए, बदले में सारा आपका लोन माफ। आप हैरान हो जाते हो, ऐसे कैसे? महेश आपको बोलता है चलो थोड़ा सा पैसा मैं आपको ऊपर से दे देता हूं, लेकिन ये सारी बिल्डिंग तो आपको मेरे नाम करनी ही होगी, तब आपके सर से इस कर्ज का जो बर्डन है वो हटेगा। ना चाहते हुए भी आपको महेश की बात माननी पड़ती है, यानी वो बिल्डिंग जो है वो महेश के नाम करनी पड़ती है। यही है debt trap diplomacy. अब हम थोड़ा टेक्निकल टर्म्स में बात करते हैं। ये जो टर्म है debt trap diplomacy, सबसे पहले इस्तेमाल की गई थी इंडिया के फेमस जियो स्ट्रेटजिस्ट ब्रह्मा चेलानी के द्वारा 2017 में। देखो debt trap diplomacy में क्या होता है, जब कोई देश फॉर एग्जांपल China किसी दूसरे लो या फिर मिडिल इनकम कंट्री को ऐसी टर्म्स पर लोन देता है कि उस लो या फिर मिडिल इनकम कंट्री के द्वारा लोन को वापस चुका पाना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। तो ऐसी सिचुएशन में जिस देश ने लोन दिया है, इस केस में China, वो लो या फिर मिडिल इनकम कंट्री से जिसको लोन दिया गया है उस देश से पॉलिटिकल या फिर इकोनॉमिक कंसेशंस की डिमांड करता है। रियल टाइम एग्जांपल आपको बताता हूं। हम्बनतोटा पोर्ट है श्रीलंका का, ये क्लासिक एग्जांपल है China की debt trap diplomacy का। क्या हुआ था? लोकेशन सबसे पहले आप देखिए श्रीलंका में हम्बनतोटा पोर्ट की। श्रीलंका की सरकार यहां पर पोर्ट डेवलप करना चाहती थी हम्बनतोटा में। इंडिया से रिक्वेस्ट की गई इंडिया की सरकार से कि आप लोन दीजिए। इंडिया की सरकार ने स्टडी कंडक्ट करवाई, लेकिन इंडिया की सरकार ने अपने स्टडी में पाया कि यहां पर अगर पोर्ट डेवलप किया जाता है तो सक्सेसफुल नहीं होगा। लेकिन इंडिया के रिजेक्ट करने के बाद श्रीलंका की सरकार ने China से लोन की डिमांड की और China ने इनकार नहीं किया। बिना किसी फिजिबल स्टडी के China ने लोन दे दिया श्रीलंका की सरकार को। उस समय महिंदा राजपक्षे श्रीलंका के राष्ट्रपति थे। जब जब श्रीलंका की सरकार ने लोन मांगा तब तब China ने श्रीलंका को लोन दिया हम्बनतोटा पोर्ट डेवलप करने के लिए। लेकिन देखो जैसे तैसे करके जब पोर्ट बना, सफल साबित नहीं हो उसका पोर्ट, जैसा कि इंडिया का अनुमान था। लोकेशन इतनी ज्यादा जबरदस्त होने के बावजूद 2012 में सिर्फ 34 शिप्स आए, 34 शिप्स आए यहां पर हम्बनतोटा पोर्ट में, यानी पूरी तरह से असफल साबित हुआ ये हम्बनतोटा पोर्ट। और श्रीलंका नहीं चुका इसका China का लोन जो कि हम्बनतोटा पोर्ट के लिए लिया था। बदले में China ने श्रीलंका को कहा आप ये जो पोर्ट है वो हमें दे दीजिए लीज पर 99 इयर्स के लिए। वही एग्जाम्पल याद कीजिए, लास्ट में महेश ने डिमांड किया था कि ये बिल्डिंग आप मेरे नाम पर कर दीजिए। उसी प्रकार से China ने श्रीलंका को कहा कि ये हम्बनतोटा पोर्ट आप हमें दे दीजिए 99 इयर्स के लिए लीज पर।
China is tightening its grip on Sri Lanka, pushing India and its allies out.
अब आपके मन में आया होगा कि China के लिए ये पोर्ट किस काम का, अगर ये पोर्ट सफल ही नहीं था। देखो, इंडियन ओशन में ये जो पोर्ट की लोकेशन है ना, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वैसे परंपरागत रूप से इंडियन ओशन में इंडिया का इन्फ्लुएंस रहा है, लेकिन China इंडिया के इन्फ्लुएंस को तोड़ना चाहता है। तो इसी दृष्टिकोण से देखें तो ये हम्बनतोटा पोर्ट की लोकेशन China के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। श्रीलंका के अलावा और कई सारे देश ऐसे हैं जो China की debt trap diplomacy में फंस चुके हैं। 2011 में China ने तजाकिस्तान की सरकार से ग्यारह सौ अट्ठावन स्क्वायर किलोमीटर का स्ट्रेटेजिक पामिर माउंटेन्स का एरिया ले लिया कर्ज माफी के नाम पर। 2017 में पाकिस्तान ने China को एक्सक्लूसिव राइट्स दिए आने वाले 40 सालों के लिए ग्वादार पोर्ट को ऑपरेट करने के लिए। 2020 में लाओस ने 25 साल का एक कंसेशनल एग्रीमेंट साइन किया China की सरकारी कंपनी के साथ। इसके तहत चाइनीज कंपनी को 25 सालों के लिए लाओस के नेशनल पावर ग्रिड को कंट्रोल करने का छूट दिया गया। 2018 में सेंटर फॉर ग्लोबल डेवलपमेंट, जो कि एक थिंक टैंक है, इस थिंक टैंक की रिपोर्ट आई जिसमें यह हाईलाइट किया गया China से China के belt and road initiative के तहत लोन लेने वाले आठ देश Maldives, Mongolia, Montenegro, Pakistan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Djibouti, Laos, ये आठ देश जो हैं इनका देखो डेट टू जीडीपी रेशियो काफी ज्यादा है, ऑलमोस्ट 50% से ज्यादा। और देखो ये China के debt trap के हाई रिस्क जोन में है, क्योंकि इन देशों के ऊपर जो कर्ज है ज्यादातर एक्सटर्नल डेट जो इन्होंने लिया है वो China से लिया है, तो ये हाई रिस्क जोन में है। इसके बाद अब आपके मन में दो क्वेश्चंस आए होंगे। एक तो हम ट्रैप वर्ड का इस्तेमाल क्यों कर रहे हैं, मतलब ये China का debt trap है ऐसा क्यों कहा जा रहा है। देखो ऐसा काफी सारे रीजंस के कारण कहा जा रहा है, क्योंकि सबसे पहला पॉइंट तो ये है China की ये जो लैंडिंग प्रैक्टिसेस है ना काफी ज्यादा ओपेक है। मतलब China की सरकार ऑफिशियल डेटा रिलीज नहीं करती कि उसने कौन से देशों को कितना लोन दिया है। ना तो यूँ बताती China की सरकार कि हमने कितने सारे देशों को लोन दिया है, और ना ही ये बताती कितना लोन दिया है, और ना ही ये बताती कि कितने टर्म्स, कैसी टर्म्स पर हमने लोन दिया है। यानी ट्रांसपेरेंसी बिल्कुल भी नहीं है। दूसरा पॉइंट, देखो China की ये जो लैंडिंग टेंडेंसी है ना, आसानी से शुरुआत में China लोन दे देता है, ये प्रीडेटरी है। कैसे?
China जानबूझकर शुरुआत में प्रोजेक्ट की फिजिबिलिटी संबंधित स्टडी नहीं कंडक्ट करता है। जैसे देखो, श्रीलंका ने इंडिया से लोन मांगा था हम्बनतोटा पोर्ट के लिए। इंडिया ने पोलाइटली कहा था कि ये जो प्रोजेक्ट है फिजिबल नहीं है, सफल नहीं होगा। लेकिन China ऐसा नहीं करता। China को पता भी हो प्रोजेक्ट सफल नहीं होगा, जानबूझ के China लोन दे देता है ताकि बाद में उस देश को debt trap में फंसाया जा सके। नेक्स्ट पॉइंट, नेक्स्ट पॉइंट देखो ये है, वैसे जब कोई देश दूसरे देश को लोन देता है और दूसरा देश उस लोन को नहीं लौटा पाता है तो इस सिचुएशन में क्या किया जाए? प्रॉपर आईएमएफ की गाइडलाइंस हैं, लेकिन देखो China आईएमएफ की गाइडलाइंस को फॉलो नहीं करता है। जब भी कोई देश कर्ज नहीं चुका पाता, उस देश के केस को China अपने हिसाब से अलग से टैकल करता है, अपनी टर्म्स सॉल्यूशन के तौर पर मनवाने की कोशिश करता है। तो ये कुछ फैक्टर्स हैं जिसके बेस पे कहा जाता है ये ट्रैप है। मतलब ट्रैप वर्ड का क्यों इस्तेमाल किया जाता है, वो इन रीजंस के कारण किया जाता है। अब वैसे देखो एक क्वेश्चन आपके मन में ये भी आया होगा कि जब debt trap पर इतनी चर्चा हो रही है तो फिर भी कई देश जो हैं वो China के जाल में कैसे फंस जाते हैं? इतनी तो अवेयरनेस है। जब हम ये आर्टिकल डिस्कस कर रहे हैं तो क्या दूसरे देशों की जो सरकारें हैं उनको नहीं पता China की debt trap diplomacy के बारे में? अगर पता है तो फिर भी वो China के चुंगल में क्यों फंस जाते हैं? देखो इसके दो तीन रीजंस हैं। सबसे पहला रीजन तो ये है, उन देशों को कहीं औरों से लोन मिलता नहीं है तो उनको एक बार के लिए ये लगता है कि China हमें सस्ती दरों पर लोन देने के लिए तैयार है तो हम China से ले, ले लेते हैं, या तो आईएमएफ या फिर दूसरे देशों से आसानी से लोन मिल जाए तो, तो वो China के पास ना जाए। लेकिन आईएमएफ से आसानी से लोन मिलता नहीं है, मिलता है तो काफी कंडीशंस पर मिलता है, सख्त कंडीशंस पर मिलता है, और दूसरा कोई देश यूएसए जैसा देश लोन देने को तैयार होता नहीं है, तो मजबूरी में उन्हें China के पास जाना पड़ता है। नेक्स्ट रीजन देखो ये है कि क्यों कई देश China के debt trap में फंस जाते हैं। देखो कई देशों की जो सरकारें होती हैं वो काफी करप्ट होती हैं। जैसे श्रीलंका में महिंदा राजपक्षे के, के ऊपर ये आरोप लगता है कि उन्होंने चाइनीज ऑफिशियल्स के साथ मिलके ना समेत ना, ना सिर्फ हम्बनतोटा पोर्ट बल्कि और भी काफी सारे जो प्रोजेक्ट्स हैं वो China को और China की कंपनीज को दिए। तो मतलब ये है कई सारे देशों की सरकारों में बड़े पदों पर बैठे जो लोग होते हैं वो चाइनीज ऑफिशियल्स से रिश्वत ले लेते हैं और प्रोजेक्ट दे देते हैं China को, और बाद में वो प्रोजेक्ट जो है सफल नहीं हो पाता और China के debt trap में वो देश फंस जाते हैं। तो ये पॉइंट हुआ करप्ट ऑफिशियल्स। तो ये दो तीन रीजन रिस्पॉन्सिबल हैं जिसकी वजह से कई देश जो हैं वो China के debt trap में फंस जाते हैं। अब इसके बाद लास्ट में एक क्वेश्चन ये आता है, क्या किया जाए ताकि विभिन्न देश China के debt trap में ना फंसें।
देखो, सबसे पहला तो जब भी कोई देश किसी प्रोजेक्ट के बारे में सोचे, भाई प्रोजेक्ट हमें ये बनाना है, डेवलप करना है, तो सबसे पहले पर्याप्त मात्रा में रिस्क असेसमेंट होना चाहिए। क्या ये प्रोजेक्ट फिजिबल भी है? अगर विभिन्न देशों को लगे कि प्रोजेक्ट फिजिबल है तभी वो China की सरकार से लोन ले, अदरवाइज China से लोन ना ले। नेक्स्ट पॉइंट, देखो वर्ल्ड की बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस को फॉर एग्जांपल आईएमएफ या फिर कुछ लाइक माइंडेड कंट्रीज जैसे जापान, इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, यूएसए, इनको मिल के काम करना चाहिए ताकि कुछ लो और मिडिल इनकम कंट्रीज जिन्हें लोन की आवश्यकता है उन्हें उचित इंटरेस्ट पर कम कंडीशंस के साथ लोन मिल सके, ताकि उन्हें मजबूरी में China के पास ना जाना पड़े लोन लेने के लिए। वैसे देखो और भी काफ़ी सारे ग्लोबल इनिशिएटिव्स हैं infrastructure फाइनेंसिंग के। विभिन्न लो और मिडिल इनकम कंट्रीज को इन इनिशिएटिव्स का लाभ भी उठाना चाहिए। अगर कुछ इनिशिएटिव्स की हम बात करें, blue dot network, coalition for disaster resilient infrastructure, Asia Africa growth corridor, European Union's new connectivity strategy, trans European transport network policy, global infrastructure policy यानी जीआईएफ, और सबसे लास्ट में build back better world partnership. तो इन इनिशिएटिव्स का लाभ भी लो और मिडिल इनकम कंट्रीज के द्वारा उठाया जा सकता है अगर वो China के debt trap को अवॉइड करना चाहते हैं। Thank you.